हेलो गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो ट्रेडर्स को फंड प्रोवाइड करती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं और आपके पास फंड नहीं है तो आप इस फर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इनके प्रोग्राम चूज कर सकते हैं, या तो आप इंस्टेंट फंडिंग वाला प्रोग्राम ले सकते हैं या बूट कैंप वाला प्रोग्राम ले सकते हैं। तो आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से रजिस्टर कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा।
Hello guys, welcome to Forex Salary channel और इस वीक के forex market analysis में आपका स्वागत है। तो पिछले हफ्ते आपने जैसे देखा एनएफपी की न्यूज़ थी, फेड ने भी इंटरेस्ट रेट को इंक्रीज किया, तो यूएसडी के ऊपर आप देखिए एक डाउन मूवमेंट अब फ्राइडे को हमें मिली है और बाकी सभी पेयर यूरो, जीबीपी, ओजी एक अच्छा खासा स्पाइक ऊपर की तरफ मिला है। तो हम सभी पेयर्स को देखेंगे, फोरकास्ट के एनालिसिस को करेंगे कि आने वाले हफ्ते में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या हमें सेटअप मिल सकते हैं और क्या-क्या न्यूज होंगी जो forex पेयर्स को इंपैक्ट करेगी। ये मेरा पहला वीडियो है forex analysis के लिए। अगर आप यहाँ पर पहली बार हैं तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल. और अब चलते हैं हम अपनी न्यूज में। तो यहाँ पर हमें मेरी वेबसाइट पर forex salary connect dot com, यहाँ पर काफी टूल्स हैं जो आप यूज कर सकते हैं। अगर हम चलें forex कैलेंडर में तो यहाँ पर अगर आप देखें मंडे हमारे लिए कुछ खास मेजर न्यूज नहीं है, नाइदर कोई ट्यूसडे है। ट्यूसडे जैसे पाँच बजे सुबह के इंडिया के टाइम से यहाँ पर आप देख सकते हैं ओजी के ऊपर कुछ न्यूज है। थर्सडे को अगर आप देखें सात बजे शाम के सीपीआई की न्यूज है जो कि मेन न्यूज है और इनिशियल जॉब क्लेम्स हैं और इन्फ्लेशन रेट। तो ये कुछ मेजर न्यूज है जो कि सात बजे यूएसडी के ऊपर कुछ इंपैक्ट करेंगे। आप इसको केयरफुली ट्रेड कीजिए। और उसके बाद अगर आप फ्राइडे देखें तो वहां पर भी साढ़े बारह बजे जो कि जीबीपी के ऊपर थोड़ी मेजर न्यूज है और उसके बाद फिर साढ़े आठ बजे कुछ टॉप लेवल की न्यूज नहीं है जैसे कि पिछले हफ्ते थी, पर ये न्यूज है जो मेजर है, आने वाले हफ्ते में इंपैक्ट करेंगी। अगर आप trading करते हैं तो प्लीज इन न्यूज को माइंड्स में रखें जब भी आप अपने कोई trading सेटअप लें। अब चलते हैं हम अपने फोरकास्ट में। तो सबसे पहले अगर हम देखें यूएस डॉलर इंडेक्स, यहाँ पर आप देखें हम एक स्लो मूवमेंट ऊपर की तरफ मार्केट में डॉलर में स्ट्रेंथ बनती हुई नजर आ रही थी, पर एनएफपी की न्यूज के बाद फ्राइडे को आप देखिए एक स्पाइक डाउन मूवमेंट हमें यूएस डॉलर में वीकनेस देखने को मिली और बाकी सभी पेयर आप देखें स्ट्रेंथ में जाना शुरू हुए। तो अब आने वाले हफ्ते में भी हम देख सकते हैं कि कुछ यहाँ पर वीकनेस मिल सकती है डॉलर में, तो डेफिनेटली यूरो, जीबीपी, ऑजी और बाकी सभी पेयर में आप स्ट्रेंथ देख सकते हैं। चलिए देखते हैं सभी फोरकास्ट के पेयर्स को। तो सबसे पहला पेयर गाइस हमारा यूरो यूएसडी। आप यहाँ पर देखें हम फोर आवर के चार्ट में हैं, ये पिछले हफ्ते का फोरकास्ट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हम थे ट्वेंटी एट नाइन अक्टूबर के आसपास। मैंने यहाँ पर आपको बोला था कि हम एक चैनल के आसपास हैं। अगर हम इस लेवल को होल्ड करते हैं तो ऊपर की तरफ डेफिनेटली मूवमेंट देखेंगे। अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं तो ये हमारी नेक्स्ट सपोर्ट होगी और उसके बाद अगर हम अल्टीमेटली नीचे जाते हैं कंटिन्यूस डाउन, ये लेवल मार्केट टच कर सकते हैं। आप देखिए मार्केट ने इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक किया, यहाँ से एक जंप दिया और उसके बाद दोबारा से रिटेस्ट करके सीधा उसी लेवल यहाँ पर गई है और उसके बाद फिर यहाँ से रिवर्सल लेना शुरू किया है। अब आने वाले हफ्ते में यूरो यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए गाइस हमें एक सपोर्ट लेवल में आके मार्केट ने एक शार्प मूवमेंट ऊपर की तरफ हमें दी है। यहाँ पर हमें मार्केट दो बार रिजेक्शन पहले ही दे चुकी है और सेम उसी लेवल में हम यहाँ पर आ चुके हैं।
अब नेक्स्ट वीक में अगर हम यहाँ पर देखें तो मार्केट में हम स्ट्रेंथ देख सकते हैं यूरो के लिए, पर मैं आपसे कहूँगा कि आप इस जगह पर बाई ना कीजिए, थोड़ा यहाँ पर वेट कीजिए, आपको डाउन मोमेंट मिले और हम नीचे के लेवल 98,500 इस लेवल के आसपास आपको कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले, आप बाई कर सकते हैं। पहला टारगेट आपका सेम इसी रेसिस्टेंस के पास होना चाहिए और अल्टीमेटली फिर हम 1.0837 या फिर 1.01867 तक का लेवल यहाँ पर टच कर सकते हैं। हो सके मार्केट नीचे की ज्यादा मूवमेंट ना दे और यहीं पर लेवल पे स्टक रहे और उसके बाद फिर मार्केट ऊपर भी जा सकती है और फिर उन लेवल को टच कर सकती है। तो यहाँ से फिर हम इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो यूरो यूएसडी में आप देखिए अगर आपको कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिलती है नीचे लेवल पर तो और भी अच्छा होगा और फिर आप इसमें बाई कर सकते हैं और स्टॉप लेवल आप इससे नीचे रखें और टारगेट प्रॉफिट आप यहाँ तक का देख सकते हैं। पहला टारगेट आपका यहाँ पर होना चाहिए, सेकंड यहाँ तक का, और आपको कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले तो डेफिनेटली आप इसमें देख सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट पेयर हमारा पाउंड यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखें सेम इसी लेवल के आसपास हम थे। मैंने आपको बोला था अगर हम इस लेवल को होल्ड करेंगे तो डेफिनेटली ऊपर की तरफ मूवमेंट देख सकते हैं, पर टारगेट आपका यहाँ पर इससे हाई अभी मत रखिएगा। मार्केट यहाँ पर आई, इस लेवल से ऊपर गई, पर सेम उस लेवल तक नहीं गई और उसके बाद डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ हम कहाँ पर, जहाँ पर मैंने आपको लेवल बताया था, और उसके बाद फिर यूरो यूएसडी की तरह ही ऊपर की तरफ रिवर्सल देना शुरू किया है। अब नेक्स्ट वीक में पाउंड यूएसडी में हम क्या देख सकते हैं, तो आप ये देखिए एक शार्प मूवमेंट डाउन नीचे की तरफ हुई। कहाँ पर है हम एक सॉलिड सपोर्ट एरिया में आ चुके हैं। ये एक चैनल भी आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक अच्छी खासी यहाँ पर लाइन चल रही है और मार्केट इसी लेवल में यहाँ पर मूव कर रही है। ये एक सॉलिड पुश ऊपर की तरफ दिया है, अगेन सेम इसी लेवल में आ चुके हैं। अगर दोबारा से मार्केट इसको रिटेस्ट करती है, आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। पहला टारगेट प्रॉफिट आपका 114 के आसपास और फिर सेकंड 116 या चैनल के अंदर ही आप 118 तक का टारगेट देख सकते हैं। अगर हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं फिर नीचे की सपोर्ट जो है हमारी 1.04853 के आसपास है। तो डेफिनेटली जीबीपी यूएसडी में भी मैं अगर कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिलती है, स्टॉप लॉस इससे नीचे लगाएं, इस लेवल पे आपको बाई की अपॉर्चुनिटी मिले, आप यहाँ तक के टारगेट इसमें देख सकते हैं। अगला पेयर हमारा ओजी यूएसडी, यहाँ पर भी आप देखिए सेम वही स्टोरी, यहाँ पर भी मैंने आपको बताया था अगर हम इस लेवल को यहाँ पर होल्ड करेंगे बाई की अपॉर्चुनिटी देखिएगा, टारगेट प्रॉफिट इस चैनल के अंदर, इस सपोर्ट के अंदर आप देखिए मार्केट सेम उसी लेवल तक यहाँ पर इसने इसको टच किया है और उसके बाद डाउन मूवमेंट सेम इसी सपोर्ट लेवल पर जहाँ पर मैंने आपको बताया, उसके बाद अगेन दोबारा से मार्केट ने अप मूवमेंट दी है। अब नेक्स्ट वीक में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ओजी यूएसडी अगर आप देखें तो हम एक रेंज के अंदर यहाँ पर मूव करते हुए चले आ रहे हैं काफी टाइम से। सॉलिड मूव ऊपर की तरफ हुआ है, सेम बाकी पेयर की तरह यूरो यूएसडी, जीबीपी यूएसडी हम एक रेसिस्टेंस में है। तो यहाँ पर हमें देखना होगा अगर इस लेवल को ब्रेक करती है फिर हमें कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले, टारगेट प्रॉफिट फिर हम 67881 तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। पर अगर आपको कोई रिट्रेसमेंट मिलती है तो आपके लिए बेटर अपॉर्चुनिटी होगी, आप यहाँ से इसमें बाई करें, स्टॉप लॉस इससे नीचे रखें और टारगेट ये लेवल तक आप देख सकते हैं 65195 या 67881।
अगला पेयर हमारा एनजीडी यूएसडी। एनजीडी काफी स्ट्रॉन्ग रहा पिछले हफ्ते, अगर आप ऑब्जर्व कर रहे होंगे, अगर आप trading कर रहे होंगे। एनजीडी ही एक ऐसा पेयर था जो यूएसडी के अगेंस्ट भी काफी स्ट्रॉन्ग था और मंडे से इसमें स्ट्रेंथ मिलना शुरू कर रही थी। आप देखिए बाकी पेयर्स यहाँ से देखिए, मैंने आपको जो बताया था वो उस सेकंड लेवल तक नहीं टच कर पाए, पर एनजीडी आप देखिए दो बार उस लेवल को ऊपर की तरफ टच गया और अगर रिट्रेसमेंट भी आई है तो काफी नीचे की नहीं आई है और उसके बाद फिर ऊपर की तरफ रिवर्सल। तो एनजीडी में आप देखिए एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट ऊपर की तरफ मिली है। हम यहाँ से मार्केट में एक ऊपर की तरफ यहाँ पर चलते हुए नजर आ रहे हैं। ये अगर आप देखिए एक चैनल यहाँ पर हम इसको ड्रॉ करें तो ये, ये लाइंस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट मैटर करती है। हम यहाँ पर अब एक टॉप लेवल पर आ चुके हैं। अगर ये लेवल ब्रेक करे फिर तो बात अलग है, फिर हम इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देखें और हमारी नेक्स्ट रेसिस्टेंस है 61,500 के आसपास। तो मैं यहाँ पर वेट करूंगा कि मार्केट कहाँ पर होल्ड करती है, क्या वो इस लेवल को होल्ड करती है जो कि 59 का एरिया है, या फिर और नीचे आए इस चैनल के आसपास और यहाँ से फिर आपको कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले और टारगेट प्रॉफिट आप ये पहला या फिर सेकंड 61,500 के आसपास देख सकते हैं। तो सभी पेयर में मैं बाई की अपॉर्चुनिटी देखूंगा, अगर उससे पहले मुझे कुछ रिट्रेसमेंट मिलती है, कुछ बेटर सेटअप मिले तो वो आपके लिए बढ़िया होगा। अगला पेयर गाइज हमारा यूएसडी कैड। यहाँ पर भी आप देखें हम तो एक रेंज में और यहाँ पर इस लेवल के आसपास मैंने आपको बताया था कुछ भी नीचे की तरफ मूवमेंट मिले बाय कीजिए, स्टॉप लॉस नीचे लगाइए, टारगेट प्रॉफिट आपके पहला यहाँ पर, सेकंड यहाँ तक। अब देखिए मार्केट थोड़ा ऊपर गई, उसके बाद पूरा रिट्रेसमेंट और ये बाय अपॉर्चुनिटी आपको दी एक और सेकंड अपॉर्चुनिटी ये, और सीधा मार्केट लेवल उस लेवल के आसपास मैंने बोला था ये एक रेंज, इसी रेंज में हम मूवमेंट कर रहे हैं और उसके बाद फिर दोबारा से रिवर्सल डाउन की तरफ। अब नेक्स्ट वीक में यूएसडी कैड में आप क्या देख सकते हैं, तो गाइज ये जो रेंज मैंने आपको बताई थी मार्केट इसी में मूवमेंट करती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। हमें इसी एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं, मार्केट इस लेवल पर अब यहाँ पर पहुंच चुकी है। यहाँ पर आपको कोई रिट्रेसमेंट मिल रहा है ऊपर की तरफ गाइज, आप यहाँ पर इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। स्टॉप लॉस थोड़ा इस लेवल तक लगाएं और टारगेट प्रॉफिट आपका पहला यहीं पर होना चाहिए जो कि आपकी सपोर्ट है 135 और सेकंड लेवल 133 439। अगर हम कंटिन्यूसली नीचे जाते हैं 13490, वो मार्केट यहीं से कंटिन्यूसली नीचे जा सकती है इसी लेवल को ब्रेक करके, अगर आपको ज़्यादा ऊपर की तरफ रिट्रेसमेंट नहीं मिलती है। तो ऑब्जर्व कीजिए यूएसडी कैड में मैं शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखूंगा, वो इस लेवल से हो, अगर इसको ब्रेक करे फिर नीचे की तरफ फिर आपको कोई अपॉर्चुनिटी मिले या फिर कोई रिट्रेसमेंट मिले, फिर आप इसमें सेल की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। अगला पेयर यूएसडी जेपीवाई गाइस, यहाँ पर भी आप देखें, मैंने आपको बताया था अगर कोई बाय की अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ पर आप इसमें बाय की देख सकते हैं। टारगेट यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ गई है, कुछ ज़्यादा हमें रिट्रेसमेंट नहीं मिली और उसके बाद फिर मार्केट यहाँ पर स्ट्रगल करती हुई नजर आ रही है और इसी रेंज के अंदर हम मार्केट में यहाँ पर मूव कर रहे हैं। अब आने वाले हफ्ते में यूएसडी जेपीवाई में हम क्या देख सकते हैं, तो आप देखिए ये जो लेवल है मार्केट के, काफी टाइम से मार्केट इसी रेंज के अंदर यहाँ पर मार्केट मूव करती हुई नजर आ रही है। तो अभी हमें ऑब्जर्व करना होगा, मार्केट में हम इस लेवल पे आ चुके हैं, दोबारा से अगर हम जाएं तो क्या इस रेंज के ऊपर अगर ये डाउन जाए तो फिर यहाँ तक के टारगेट देखें। तो जब तक ये लेवल ब्रेक ना हो अभी मैं नहीं कहूँगा कि आप इसमें लॉन्ग टर्म के टारगेट देखें। अगर हम यहाँ पर इसको ब्रेक करते हैं डाउन की मूवमेंट डेफिनेटली देखेंगे टू वन सेवन फोर अगर यूएसडी में वीकनेस आती है। पर जापानीज यान काफी टाइम से वीक चल रहा है, इसलिए यूएसडी इसमें ज्यादा मूवमेंट आपको डाउन नहीं मिली है, जो कि बाकी पेयर में आपने देखा होगा यूएसडी कितना डाउन गया है। पर यहाँ पर क्योंकि जापानीज येन आपका पहले से ही वीक है, उसके फंडामेंटल इतने स्ट्रांग नहीं है, इसलिए ज्यादा मूवमेंट नहीं मिली है। एक स्ट्रांग मूवमेंट यहाँ पर मिली थी और उसके बाद फिर यहाँ पर स्ट्रगल कर रही है। तो मैं यहाँ पर भी अगर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखूँ, अगर आपको यूएसडी जेपीवाई में भी कोई शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले, वो इस लेवल पर हो, स्टॉप लॉस थोड़ा इससे ऊपर लगाएं और टारगेट प्रॉफिट आप पहला यहाँ पर देखें और सेकंड यहाँ तक का मूवमेंट आप देख सकते हैं। अगला पेयर USD INR गाइस, तो यहाँ पर आपको कोई रिट्रेसमेंट मिल नहीं रही है। अगर आप देखिए कंटिन्यूसली ये जो है एक, एक ही यहाँ पर कैंडल बनती हुई नजर आ रही है, भले ही आप फोर आवर में चले जाएं, वन आवर में चले जाएं, फिफ्टीन मिनट में चले जाएं, फाइव मिनट, वन मिनट और उसके बाद वन मिनट में छोटी छोटी कैंडल दिख रही है। तो कुछ ज़्यादा मूवमेंट इसके बाद आपको दिख नहीं रही है। हालांकि देखिए यूएसडी कितना वीक रहा, पर फिर भी आईएनआर में आपको कोई डाउन मूवमेंट नहीं मिली, क्योंकि फंडामेंटल्स अभी इतनी स्ट्रांग नहीं है आईएनआर के। इन्हें कुछ इंटरेस्ट रेट हाइक करने होंगे या और भी कुछ मॉनेटरी पॉलिसी में चेंज करना होगा, तभी यहाँ पर फिर आपको वीकनेस मिलेगी, नहीं तो फिर यूएसडी आपका कंटिन्यूसली स्ट्रांग है। अगला पेयर हमारा पाउंड येन, यहाँ पर भी देखिए, अगर मैंने आपको बताया था अगर हम इस लेवल पर यहाँ पर आए और इस लेवल को होल्ड करें फिर बाई की अपॉर्चुनिटी देखिए, या फिर नीचे लेवल अगर हम इसको कहीं पर भी होल्ड नहीं करते हैं फिर डाउन की मूवमेंट देखिएगा और टारगेट आप देख सकते हैं 165 के आसपास। मार्केट किसी लेवल पर भी होल्ड नहीं करा और सीधा कंटिन्यूसली नीचे की तरफ ही गई है और जो लेवल आपको बताए थे सेम उसी लेवल पर यहाँ पर गई है। अब नेक्स्ट वीक में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो पाउंड येन में गाइस देखिए एक सॉलिड मूवमेंट डाउन नीचे की तरफ मिली और उसके बाद फिर अब यहाँ पर ये रिट्रेसमेंट करते हुए ऊपर की तरफ हम चल रहे हैं। तो यहाँ पर आप देखिए अगर ये कंटिन्यूसली जाती भी है, मैं कहूँगा 170 तक का टारगेट आप देख सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए आप इसमें बाई देख सकते हैं अगर रिट्रेसमेंट मिलती है। यहाँ पर फिर आप इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए, पहला टारगेट आपका 165 और सेकंड 161 तक का टारगेट आप देखें। तो पाउंड येन में यहाँ पर दोनों अपॉर्चुनिटी मिल सकती है आपको, बाई की भी मिल सकती है, सेल की भी मिल सकती है। ये आप ऑब्जर्व कीजिए, मार्केट यहाँ से ऊपर जाए तो इस लेवल को कैप्चर करने के लिए आप बाई देख सकते हैं। मार्केट यहीं से सीधा डाउन जाए फिर आप इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए और इस लेवल पर अगर आप आती हैं फिर हम यहाँ पर कुछ शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर हम इसमें देख सकते हैं, क्योंकि ये लेवल काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से मार्केट कई बार यहाँ पर रिजेक्शन कर चुकी है। अगला पेयर गाइस हमारा ओजी जापानीज येन, यहाँ पर भी आप देखें सेम उसी लेवल पर जो मैंने आपको बताया था कि हम यहाँ पर थे और इस लेवल के बाद अगर, अगर हम इसको होल्ड करते हैं तो बाय की अपॉर्चुनिटी देखिए, टारगेट आपका इस लेवल पर होना चाहिए, सपोर्ट के आसपास देखिए मार्केट वहां तक गई और उसके बाद फिर डाउन मूवमेंट सेम उसी सपोर्ट लेवल पर आ चुकी है और उसके बाद फिर एकदम से रिवर्सल ऊपर की तरफ। अब नेक्स्ट वीक में ऑजी जापानीज येन में आप क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर भी आप देखें तो हम एक रेंज में यहाँ पर मार्केट में मूव कर रहे हैं, कुछ ज्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं मिली है, एक सॉलिड ये शार्प मूवमेंट आपको मिली है। अगेन यहाँ पर मैं कहूंगा आपको कुछ रिट्रेसमेंट मिलती है नीचे की तरफ तो ही आप इसमें बाय कीजिए। टारगेट प्रॉफिट आप यहाँ पर इसमें देख सकते हैं, स्टॉप लॉस इससे थोड़ा नीचे लगाएं और लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी आप इसमें यहाँ पर देख सकते हैं। अगर हम इस रेंज को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं तो फिर 98 तक का लेवल आप इसमें टच कर सकते हैं।
अगला पेयर गाइस हमारा यूएसडी स्विस फ्रैंक। यहाँ पर मेरी ड्राइंग जो है पिछले हफ्ते की मूव हो चुकी है। आप देख सकते हैं पिछले हफ्ते के वीडियो में जाके क्या मैंने आपको फोरकास्ट बताया था। इसमें मैंने आपको बाई की अपॉर्चुनिटी बताई थी और टारगेट लेवल इस लेवल पर बताए थे। आप देखिए मार्केट ने एक शार्प मूवमेंट डाउन नीचे की तरफ दी है, पर इस हफ्ते अगर आप देखें तो मार्केट ने एक शार्प डाउन मूवमेंट नीचे की तरफ दी है। यूएसडी में आपको वीकनेस देखने को मिली है और हम एक सॉलिड सपोर्ट एरिया में यहाँ पर आ चुके हैं। आप देखिए इस लेवल के आसपास। अगेन मैं यहाँ पर आपको कहूँगा कुछ रिट्रेसमेंट मिलती है आपको यहाँ पर, फिर आप इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखिए। टारगेट प्रॉफिट आपका इस लेवल पर होना चाहिए और सेकंड फिर आप इस लेवल पर देख सकते हैं 98,456 और अगर कंटिन्यूसली हम डाउन में जाते हैं तो 97,456 तक। तो शॉर्ट टर्म के लिए अगर कोई बाय की अपॉर्चुनिटी मिले कर सकते हैं बाय। अगर ये कंटिन्यूसली डाउन जाती है फिर आप यहीं से इसमें मूवमेंट डाउन देख सकते हैं। पर मैं एक्सपेक्ट करूंगा मार्केट थोड़ा ऊपर जाए, यहाँ से कुछ आपको शॉर्ट अपॉर्चुनिटी मिले, स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाएं और फिर इसमें शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देखें। अगला पेयर गाइस हमारा यूरो जीबीपी। यहाँ पर भी आप देखिए हम थे, यहाँ पर हम थे थर्टी अक्टूबर के आसपास। इसमें मैंने आपको बताया था कि हम इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक कर देते हैं तो कंटिन्यूसली आप इसमें बाई के लिए देख सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली अगर हम नीचे जाएंगे भी तो हमारी जो सपोर्ट है वो इस लेवल के आसपास है और फिर आपको यहाँ से कोई बाई की अपॉर्चुनिटी मिले तो आप इसमें देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिर मैं रेंज बनती हुई देखूंगा। अब देखिए मार्केट यहाँ से एक रिट्रेसमेंट दी, कुछ लोअर लो नहीं बनाया और उसके बाद कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जो टारगेट आपको बताए थे मार्केट वहीं पर ही गई है। अब आने वाले हफ्ते में यूरो जीबीपी में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए गाइस हम एक सपोर्ट एक रेसिस्टेंस लेवल में यहाँ पर आ चुके हैं। अब हमें ऑब्जर्व करना होगा मार्केट यहाँ पर इस लेवल को होल्ड करती है। 87 का लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। अगर इस लेवल को होल्ड करती है तो डेफिनेटली हम बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। 88 पहला टारगेट या फिर 89,515 तक का टारगेट आप इसमें देख सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ से डाउन मूवमेंट जाती है फिर आप इसमें इस लेवल के बाद फिर बाई की अपॉर्चुनिटी देखें, क्योंकि यहाँ पर ये एक रेंज बनती हुई नजर आ रही है। मार्केट इसी रेंज में काफी टाइम से टाइम स्पेंड कर रही है। तो यूरो जीबीपी में अगर किसी में कोई स्ट्रेंथ नहीं मिली तो ये पेयर यहाँ पर रेंज में रहेगा, नहीं तो फिर किसी पेयर में भी अगर स्ट्रेंथ आती है तो आप इसमें इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी या शॉर्ट दोनों अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपको मिल सकती हैं। तो गाइज ये मेरे हफ्ते का forex market analysis था। इसको एनालिसिस करने में मेरे को भी टाइम लगता है, एनालाइज करता हूँ, सभी लेवल्स चेक करने होते हैं और उसके बाद ही आपको यहाँ पर देता हूँ। और जो पिछले हफ्ते मैंने वीडियो भी बनाया था, जो trading सेटअप लेते हैं हम, जो वेबिनार करते हैं मंडे को, वहां पर भी जो भी ट्रेड लेता हूँ वो फोरकास्ट को रेफरेंस लेकर भी लिया हुआ है, तो इससे आपको डेफिनेटली कुछ हेल्प मिलनी चाहिए। दूसरा वीडियो फोरकास्ट का मैं जल्दी रिलीज कर दूंगा, यहाँ पर हम गोल्ड, बिटकॉइन और इंडेक्सेस के बारे में एनालिसिस करेंगे। तो अभी के लिए धन्यवाद, thank you, take care and good bye.